हेलो दोस्तों नमस्कार, गुड मॉर्निंग, राधे राधे, जय श्री कृष्णा मेरे प्यारे दोस्तों। और दोस्तों आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे, खुश होंगे और बहुत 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 मस्त होंगे। मेरे न्यू ब्लॉग में एक बार आप सबका फिर से स्वागत है। तो हो चुकी है एक नए ब्लॉग की शुरुआत और यहाँ पे देखिए मैं भी सुबह सुबह लग गई थी अपने घर के कामों में। तो उसके बाद देखिए सुबह सुबह बच्चे चले गए थे स्कूल और उसके बाद मैं भी सारा काम वाम करने के बाद नहा ली थी। और नहाने के बाद ना पता नहीं क्यों अब बहुत ज़्यादा आलस आ रहा था, तो मैं थोड़ी देर के लिए लेट गई थी क्योंकि मम्मी भी कर रही थी पूजा। मम्मी को पूजा करने में एक घंटे लग लग जाते हैं। वैसे मैं रहती थी तो मैं पूरा घर में जो अंदर पूजा करना था मैं पूरा वो कर लेती थी, क्योंकि देखिए भगवान जी को नहलाना और फिर पूरे भगवान जी को स्नान कराने में थोड़ा समय लग जाता है अच्छे से मतलब सब करने में। तो आधा घंटा तो मुझे भी लग जाता था, आधा पौना घंटा। लेकिन अब क्या है ना कि मम्मी को पूरा अकेले करना पड़ता है, जिस वजह से बहुत ज़्यादा समय लग जाता है मम्मी को, क्योंकि घर में भी पूजा करती, फिर कान्हा जी को स्नान कराना, सब भगवान जी को स्नान कराना, उसके बाद फिर मम्मी बाहर भी जाती हैं, वहाँ पे भी पूजा करती है, इस वजह से मम्मी को काफ़ी ज़्यादा समय लग जाता है। और आज मैं भी नहा ली ना, नहाने के बाद पता नहीं कि बहुत ज़्यादा मुझे नींद आ रही थी, लेकिन मैं कही कि पहले हेलुआ देखिए मैं पहले आज बना दी थी, हेलुआ बना के छत पे चढ़ा आई थी और उसके बाद कान्हा जी को भी रखाई थी। तो और उसके बाद फिर मैं लेट गई थी, करीब आधा एक घंटा के लिए लेट गई थी। उसके बाद फिर मैं आई हूँ चाय बनाने के लिए। इतना आँख ना जैसे अपने आप एकदम बंद हुई जाए, इतना तेज़ जैसे नींद आ रही थी। और उसके बाद फिर देखिए यहाँ पे मैं रख दे रही हूँ चाय और हेलुआ बन गया था तो शिवांश को भी दे दी थी नाश्ता, क्योंकि आज वो स्कूल नहीं गया है, आज उसकी छुट्टी है, क्योंकि उसका कल पेपर है तो इसलिए आज छुट्टी थी। तो बस यहाँ पे चलिए मैं चाय भी रख देती हूँ। चाय रखने के बाद उसके बाद तब तक मम्मी भी पूजा कर मतलब आ जा रही हैं। और उसके बाद मैं सोची चलो इसी बहाने मतलब <laughs> इसी लगे हाथ में इसमें से <coughs> मलाई निकाल देती हूँ, क्योंकि मलाई निकाल दो तो सही रहता है ना, फिर बाद में क्या होता है कि पूरी मलाई इसमें मिल जाती है ना, तो फिर चाय बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती, क्योंकि पूरा घी पूरा चाय में आने लगता है तो फिर अच्छा नहीं लगता। मैं कही चलो मलाई निकाल देती हूँ और उसके बाद फिर चाय भी जब तक बन जाएगी तब फिर मम्मी के साथ चलूँगी, मैं चाय पी लूँगी। तो यहाँ पे देखिए मम्मी भी आ गई थी पूजा करके, मम्मी को भी दे दी थी पानी पीने के लिए। तो मम्मी का आज मन था ना थोड़ा सा लाई नमकीन खाने का, तो मम्मी को वो दे दी थी। और उसके बाद मम्मी वो खा ली थी अपना जो क्या कहते हैं उसे खजूर, खजूर खा ली थी। और जो थोड़ा सा भैया ड्राई फ्रूट भेजे थे, खजूर था और एक काला वाला क्या था किशमिश था काले वाले, और एक और किशमिश था। तो मम्मी अपना थोड़ा थोड़ा लेके खा लेती हैं, पानी पी लेंगी, उसके बाद चाय पी लेती हैं। तो बस यहाँ पे मैं भी चाय लेके बैठ गई थी अपनी, क्योंकि आज चाय बहुत लेट से बनाई हूँ। और कपड़ा तो आप लोग देख रहे हो कितना सारा कपड़ा, क्योंकि कल बृहस्पतिवार था, कल तो कपड़ा धुली नहीं थी, तो मैं पहले ना अपना और इनका कपड़ा डाल दी थी मशीन में, क्योंकि अपना सबका तो मैं बिना साबुन का ही धोती हूँ अपना और इनका, और मम्मी शिवांश प्रिंसी का इनका सबका मैं थोड़ा सा साबुन डाल के उसके बाद धुल देती हूँ। और फिर देखिए मैं आ गई थी किचन में तो उस खाना कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था क्या बनाऊँ। तो फिर मैं सोची चलो थोड़ा सा जैसे मूँगफली डाल के आलू बनते हैं मतलब उबाल के नहीं बनाऊँगी आज। आज बस ऐसी आलू छौंक दूँगी और उसके बाद फिर मूँगफली को इसमें डाल दूँगी। तो मैं कही चलो वही बना देती हूँ और यहाँ पे ना पैकेट में ही रखा था मूँगफली और साबूदाना। मैं कही चलो अब इसे भी पलट देती हूँ डब्बे में। नहीं तो क्या ना कि इस समय थोड़ा बरसात मौसम ऐसा हुआ है सीलन वाला तो मैं कहीं कहीं मूँगफली ख़राब ना हो जाए। तो बस ये सबको भी डब्बा में कर देती हूँ। और किचन तो इस समय मेरा बहुत ही ज़्यादा फैला हुआ है। अब देखो कब किचन का काम करती हूँ, क्योंकि किचन में मेरे काफ़ी ज़्यादा अब समय लग जाएगा। लेकिन अब अपना हाथ भी नहीं सही है, फिर बहुत सोचें, क्योंकि अभी उतना तो हाथ सही है नहीं कि मैं पूरा किचन मतलब अच्छे से कर लूँगी। फिर भी देखो कोशिश करूँगी थोड़ा थोड़ा करके करते रहूँगी, शायद दिवाली तक हो जाएगा। तो बस यहाँ पे देखिए कपड़ा भी धुल गया था, मेरा वाला कपड़ा तो धुल गया था, जो मतलब बिना साबुन वाला कपड़ा धुल गया था और उसके बाद इनका सबका कपड़ा था। इनका सबका कपड़ा ना आज मुझे दो बार में धोना पड़ा है, क्योंकि मम्मी का भी था, कल का भी कपड़ा था, शिवांश प्रिंसी का स्कूल का भी कपड़ा था। बस यही सब। और मम्मी जब तक ना सारा कपड़ा उतार ले रही थी जो सूखा हुआ कल का कपड़ा था क्योंकि कल तो वैसा कपड़ा नहीं धोली थी, बस जो मेन मेन कपड़ा था बस वही धोई थी, वो भी बिना निरमा में धुली थी। क्योंकि बृहस्पतिवार के दिन कोशिश मेरी रहती कि मैं बिना निरमा का ही कपड़ा धोऊँ, लेकिन कभी कभी क्या होता है ना कि नहीं चलता है तो थोड़ा बहुत निरमा मतलब थोड़ा बहुत धो लेती हूँ। और उसके बाद यहाँ पे देखिए मैं आलू काट के रख दी थी। तो चलिए अब इसमें मैं लगा देती हूँ तड़का। और आज देखिए मैं कैसे बनाऊँ, बहुत ही एकदम सिंपल तरीके से बनाऊँगी, कोई भी ना मसाला कुछ भी नहीं। तो यहाँ पे कढ़ाई में ना अच्छे से तेल गर्म हो गया था, मैं रिफाइंड तेल ली थी, सरसों का तेल नहीं ली थी। तो बस रिफाइंड तेल अच्छे से गर्म हो गया तो बस उसमें आलू को डाल दी थी बिना तड़का लगाए, यानी कि मिर्ची उर्ची का तड़का नहीं लगाई थी। और यहाँ पे मूँगफली भी ठंडी हो गई थी। तो बस इनका छिलका निकाल दूँगी और इनका छिलका निकालने के बाद ना उसके बाद बस मैं मिक्सर में हरी मिर्च और मूँगफली को थोड़ा सा बस दरदरा पीस लूँगी। और इस समय धनिया पत्ती नहीं, अगर धनिया पत्ती रहती थोड़ा ज़्यादा और अच्छा रहता। तो बस यहाँ पे देखिए इसमें मैं नमक डाल दे रही हूँ, क्योंकि इस समय मेरे पास सेंधा नमक ख़त्म हो गया है। और नहीं तो जो सेंधा नमक और काली मिर्च पीस के रखते हैं ना तो इसमें ज़्यादा अच्छा आता है, लेकिन इस समय नहीं है तो मैं यही सादा नमक डाल दे रही हूँ। और यहाँ पे देखो मिक्सर में जो मूँगफली और हरी मिर्च को भी अच्छे से थोड़ा सा दरदरा पीस ली थी, बस इसमें डाल के इसे मिला लूँगी। और आलू को क्या है ना कि थोड़ा सा मैं जैसे कढ़ाई में लगने देती हूँ, जैसे थोड़ा सा क्रिस्पी मतलब हल्का सा जैसे जलाती नहीं हूँ, बस थोड़ा सा कढ़ाई कढ़ाई में ना सोनपन आ जाता है, इतना बस मैं लगने देती हूँ। क्योंकि ये थोड़ी मोटी कढ़ाई है ना तो इसमें जलता तो है नहीं, बस तेज़ आँच पे से खूब मैं फ्राई कर लेती हूँ आलू। और यहाँ पे तब तक देखिए मैं लगा ले रही हूँ आटा, क्योंकि मम्मी कहें कि आज आज मम्मी भी कहें कि वैसे ही आलू बना दो, क्योंकि बीच में जब सालू आई थी ना तो इस तरह से दो तीन बार बनाई थी तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा हम लोग को लगा था। तो मम्मी कहें कि आज वैसे ही बना दो, खूब तीखा चटपटा, क्योंकि कल थोड़ा मम्मी का पेट नहीं सही था ना तो कल मम्मी शाम को खाना नहीं खाई थी। तो बस मम्मी कहें कि वैसे ही चटपटा बना दो, उनका मन था। और कहें कि मुझे खूब अच्छे से कड़ी कड़ी करके रोटी दे देना, तो कहीं चलो अच्छा बना देती। तो बस यहाँ पे देखिए मैं आटा लगा ले रही हूँ और आटा बस अभी ऐसे ही लगा के रख दूँ, बस ऐसे मल के आटा और रख दूँगी। थोड़े आधा एक घंटा जब आटा अच्छे से फूल जाएगा तो उसके बाद इसकी रोटी बनाऊँगी।
और उसके बाद देखिए मैं भी धीरे धीरे अपने रूटीन में आ जा रही हूँ धीरे धीरे सारा काम करने लग रही हूँ, क्योंकि शुरू शुरू में तो भाई नहीं हो रहा था, लेकिन हाँ अब धीरे धीरे जहाँ तक बस एक ही दो काम मेरे से नहीं हो पा रहा है, बाकी तो मैं अपना सारा जो भी काम है अब यहाँ तक के आटा उटा भी लगा लेती हूँ, सब कर लेती हूँ, बस हाँ मेरे से बर्तन भर घसते नहीं बनता, बाकी धुल तो लेती हूँ लेकिन घसते हुए नहीं होता, क्योंकि कोशिश करती हूँ ना, लेकिन क्या कि एक हाथ से बर्तन पकड़ना होता है और एक हाथ से घसना होता है, तो पकड़ने वाले से ज़्यादा ज़ोर लगता है, तो इसलिए अभी नहीं कर पाती हूँ। और उसके बाद बाकी तो और जहाँ तक है मैं सारा काम अपना कर लेती हूँ। तो बस यहाँ पे देखिए कपड़ा भी धुल गया था, तो आज कपड़ा मैं आंगन में ही फैला रही हूँ, क्योंकि ना मौसम थोड़ा सही नहीं है, जैसे हल्का सा फुहारा जैसे इस तरह से बस पानी बरस रहा है, रह रह के बरस रहा है, रह रह के धूप निकल आ रही है। तो मैं कहीं कपड़ा यहाँ ही डाल दी, कौन नीचे ऊपर दौड़ेगा बार बार, क्योंकि ना देखिए जब बरसात आती है तो एकदम दौड़ के जाते भर में ना कपड़ा भीग जाता है पूरा। तो मम्मी कहीं कि यहाँ पे डाल दो, दोपहर में अगर अच्छे से धूप खुलेगी तो छत पे डाल देना, तो कहीं चलो यहाँ पे डाल देती हूँ। और इस समय मेरे ख्याल से बजता होगा ग्यारह या साढ़े ग्यारह बजता होगा। तो उसके बाद आप लोग से मैं देखिए मिल रही हूँ डायरेक्ट शाम को चार बजे, इस समय चार बज रहा है। तो मम्मी ना यहाँ पे शाम का जो बर्तन था मम्मी धो घस दी थी, तो मैं कही मम्मी आप हट जाए मैं धो ले रही, तो मम्मी हट नहीं रही थी। मैं कही नहीं अब आप जाओ मैं धो लूँगी। तो झाड़ू में लगा ली थी और उसके बाद फिर यहाँ पे देखिए मैं बैठ गई थी बर्तन धोने के लिए। ज़्यादा बर्तन तो नहीं था, थोड़ा ही बर्तन, क्योंकि दोपहर में सब्जी रोटी बस बनी थी ना, इसलिए बर्तन थोड़ा ही था। और इस समय ना मैं बर्तन जब धोने बैठी थी ना, फिर से हल्का हल्का से बहुत हल्का हल्का ऐसे पानी गिर रहा था, मतलब फुहारा के जैसे एकदम गिर रहा था, ऐसा लग ही नहीं इसकी पानी बरस रहा है, बहुत हल्का सा बारिश हो रही थी। तो बस चलिए यहाँ पे बर्तन भी हो गया था और यहाँ के लगा लेती हूँ झाड़ू। और उसके बाद फिर मैं आ गई थी आगे वाले कमरा में इनके सबके पास। यहाँ पे शिवांश और प्रिंसी कर रहे थे पढ़ाई, लेकिन इस समय शिवांश लिए हैं मोबाइल। और थोड़ा सा यहाँ पे बस अपना टाइम पास कर, क्योंकि सुबह से उठ जाता ना तो फिर पढ़ने अपना बैठ जाता, तो थोड़ा सा टाइम पास करने लगा था। तो फिर मैं भी यहाँ इनके सबके पास बैठ गई थी, क्योंकि यही समय थोड़ा होता है बच्चों के साथ बैठने का, दिन भर तो काम ही में निकल जाता है। और उसके बाद ये सब भी स्कूल से आते हैं ना, तो थोड़ा ये सब भी अपना रेस्ट करते हैं, थोड़ा बहुत जैसे होमवर्क है या फिर थोड़ा बहुत प्रिंसी अपना थोड़ा बहुत टीवी देख लेगी, शिवांश अपना थोड़ा बहुत मोबाइल में जैसे अपना सबसे रहता है, मोबाइल से पूरा क्लास व्लास लेना रहता है।
कुछ नहीं है।
दिखाओ उनको, दिखाओ तो सही। तो क्या हुआ भैया का दिखाओ।
कुछ
कुछ नहीं है। दो।
चलता है। और यहाँ पे ना प्रिंसी ले ली थी शिवांश का हाइलाइटर जो होता है और शिवांश के शिवांश से बिना पूछे ली थी तो मुझे पता नहीं था कि इसके मतलब पेंसिल बॉक्स में क्या है तो बस मैं कही कि मम्मी दिखाना मत भैया को नहीं तो भैया चिल्लाएगा तो कहीं नहीं भैया नहीं चिल्लाएगा हम बैठे तो कैसे चिल्लाएगा तो बस यहाँ पे उसके बाद प्रिंसी देखिए अपना सारा अपना कल क्योंकि कल से पेपर है।
इसमें जैसे मैथ के लिए है वो कंपास वो ये ये सब। कल हम लोग का ड्राइंग का पेपर है तो कल ट्वेंटी एट से हम लोग का पेपर स्टार्ट हुआ है वो भी पहला ड्राइंग है उसके बाद नौ आइटम नहीं आज हो रहा था और कल कल बस एक एक सब्जेक्ट का होगा।
कल से तो ओरल है ना?
ये में स्केच कलर और एक दो ठो मोम कलर है। यहाँ पे जो मेरा डेली यूज़ के पेन्स वेन्स है ये मेरा पेन कहाँ आई है? जो मुझे हर रोज काम आते वो सब है।
हाँ डीजे बज रहा है कुछ है क्या?
पता नहीं हमको नहीं पता। तो देखो। वो दो वो दो। ये कैसे काम करता है? मैंने हम लोग के समय में इसमें सब पता नहीं।
अबे सात।
तो यहाँ पे ना मैं प्रिंसेस कही कि ले आओ मैं देखूँ हाइलाइटर <laughs> कैसा होता है क्योंकि हम लोग के समय में क्या था ये सब तो इतना था नहीं। अब तो आजकल इतना नई नई चीज़ आ गई है तो बस मैं वही हाइलाइटर देख रही थी चला के लेकिन इस ये जो आज हाइलाइटर ये सब कर रहे हैं ना तो हम लोग के समय में स्केच पेन आता था ना वो इसी कलर में रहता था एक लाइट कलर में। तो बस उसके बाद मैं देखिए आ गई थी फिर से किचन में शाम के खाना के लिए तो शाम के खाना में बनाई थी दाल चावल सब्ज़ी रोटी। तो यहाँ पे दाल बन गई थी और सब्ज़ी भी छौंक दी थी। सब्ज़ी में बना रही कुनरू और आलू की सब्ज़ी बनाई थी, यानी कि भुजिया बना रही थी। और दाल बन गई थी कही चलो दाल को पलट के रख देती हूँ चावल और आटा देखिए लगा के रख दी थी। और रोटी तो मैं नहीं बनाऊँगी, आज दोपहर में किसी तरह से रोटी बना ली थी ना, जिस वजह से आज मेरा हाथ बहुत ज़्यादा दर्द करा। आज इतने दिनों के बाद मतलब जब चोट लगी थी उसके मेरा हाथ कभी नहीं दर्द किया था, लेकिन आज मेरा हाथ कलाई पर से बहुत ज़्यादा दर्द कर रहा है, पता नहीं क्यों बहुत दर्द कर रहा है। तो मम्मी से कही कि चले रोटी आप बेल देंगे, क्योंकि मैं ना दोपहर में किसी तरह से बनाई थी रोटी मोटी मोटी बनाई थी रोटी, क्योंकि मम्मी को थोड़ी कड़ी कड़ी रोटी खाने का मन था तो हम कही चलो थोड़ी मोटी मोटी बना दूँगी तो चलेगा। तो बस यहाँ पे देखिए मेरे हाथ में लगा था पानी तो मैं बेलन से ही इंडक्शन चालू कर दी थी और उसके बाद जब तक यहाँ पे भुजिया भी बन गई थी। और चलिए मैं आप लोग को भुजिया दिखा दूँ कितनी टेस्टी और एकदम क्रिस्पी वाली भुजिया बनी है। ये देखिए आलू और उसकी कुनरू की भुजिया बनी, थोड़ा तेल मेरे से आज पता नहीं क्यों ना इस कढ़ाई में तेल जितना भी डालती हूँ ना पूरा तेल बाद में जैसे सब्ज़ी बन जाती है तो पूरा तेल छोड़ देता है इस कढ़ाई में। इस इस कढ़ाई में यही बहुत अच्छा है कि इसमें बिल्कुल भी तेल नहीं लगती है सब्ज़ी में। तो भुजिया मैं एक साइड कर दूँगी, जो तेल रहेगा ना उसी में मैं दाल को छोंक दूँगी। तो बस यहाँ पे देखिए मम्मी बैठ के रोटी बेल दे रही थी और मैं यहाँ पे सेक ले रही थी। तो बस जल्दी से ये भी हो जाएगा जब तक इनके भी आने का समय हो जाएगा। और आज का वीडियो पता है आज का <laughs> वीडियो ना मतलब पूरा दिन में तो ज़्यादा नहीं बनाई थी, थोड़ा सा सुबह का ले ली थी। और आज शाम का वीडियो मेरे ख्याल से आप लोग बहुत दिन के बाद देखते होंगे शाम का वीडियो।
<coughs> मुझे तो नहीं लगता कि इस बीच आप लोग शाम का वीडियो देखे होगे मेरा इस तरह से रूटीन वाला। पहले तो लेती थी लेकिन इस समय नहीं ले पा रही थी। आज बहुत दिनों के बाद मुझे लग रहा है कि मैं अपना शाम का रूटीन वाला वीडियो आप लोग के साथ शेयर करी हूँ। तो बस चलिए रोटी सेक लेती हूँ और उसके बाद रोटी सेक के गैस में सब जैसे साफ़ करी थी तभी ये आ गए थे दूध मतलब दुकान से। तो मैं कही चलो पहले दूध भी रख देती हूँ उबलने के लिए। वैसे ये दूध तो दो तीन बार उबाले रहते हैं दुकान पे, लेकिन जब घर पे आता है ना तो एक बार मैं भी उबाल देती हूँ दूध को। और दूध उबालने के बाद फिर देखिए यहाँ पे सबको निकालने लगी थी खाना और इनसे रहा नहीं जाता ना, मैं फ़ोन आ गया था सालू का वीडियो कॉल तो मैं उस पर बात करने लगी थी उससे छुटकी से, यानी कि दिशा से बात करने लगी थी। तो मैं खाना निकाल लिए थे अपने सबके लिए। और बस यहाँ पे देखिए मम्मी, प्रिंसी सब बैठ गए थे, सबको मैं दे दे रही हूँ खाना। और खाना में तो बता, पता ही है आप लोग को भी क्या बना है। अगर आप लोग को भी सादा खाना पसंद है तो आ जाइए आप लोग भी गरम गरम खाने के लिए, क्योंकि सादा खाना सच में बहुत ही टेस्टी होता है। तो बस ये सब भी खा ले रहे हैं और जल्दी जल्दी आइए, आप लोग भी खा लीजिए खाना। क्योंकि मेरी जो डेली की रूटीन में थोड़ा बहुत आप लोग के साथ जो भी ले पाती, थोड़ा बहुत क्लिप आप लोग के साथ शेयर कर देती हूँ। बस देखिए यहाँ पे आ गया था भैया का फ़ोन तो भैया से बात करने लगे थे और मैं बॉटल दो ले आई थी ना तो बहुत ठंडा पानी था तो मम्मी तो इतना ठंडा पानी पीती नहीं, वो आधा नॉर्मल मिला के और आधा वैसे पीते। अब तो हम लोग भी वैसे पीते क्योंकि अब ज़्यादा ठंडा पानी नहीं पिया जाता। तो उसके बाद बस यहाँ पे देखिए रह गया था सबको दूध देना और चल रही मैं दे दूँगी सबको दूध। और आज का वीडियो भी यहीं पे एंड करूँगी। अगर ब्लॉग अच्छा लगेगा तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करना। बाय बाय दोस्तों, गुड नाइट।